वंदे मातरम युवा साथियों, विशेषकर ऐसे युवा साथी जो बीएसटीसी करके अपने एजुकेशन के क्षेत्र में अपना करियर आजमाना चाहते हैं, उनके लिए महत्वपूर्ण अपडेट है कि आपको पता है कि बीएसटीसी की जो काउंसलिंग के लिए जो भी कॉलेज चॉइस की जो तारीख है वो पूरी हो चुकी है और कॉलेज अलॉटमेंट का प्रोसेस शुरू हो चुका है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो आप कहाँ इसको देखेंगे कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है या नहीं हुआ है, और उसके अलावा और भी क्या शेड्यूल रहेगा, किस तरीके से आपको फीस जमा करानी है, पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे ये प्री डी एल एड, ये पंजीयक D L Ed dot in, इस पर आपको क्लिक करना है गूगल में जा करके, और ये जो इसकी जो मेन साइट है प्री डी एल एड एग्जामिनेशन की, पंजीयक प्री D L Ed dot in, इस पर आपको क्लिक करना है। ये इस तरीके से आपको साइट खुल जाएगी और यहाँ आपके सामने सबसे पहले ये एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है, counselling allotment round first schedule है, और इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये शेड्यूल जारी हो जाएगा। कौन सा शेड्यूल है, तो ये जो शेड्यूल है ये जारी हो गया, जिसमें लिखा हुआ है कि वेबसाइट विज्ञापन संख्या तेरह दो हज़ार तेईस और सोलह एक दो हज़ार तेईस, यानी ये कल का महत्वपूर्ण अपडेट है, और जिसमें अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है कि प्री डी एल एड दो हज़ार बाईस के परिणाम उपरांत प्रवेश हेतु दिनांक तेईस ग्यारह दो हज़ार बाईस से अधिकृत वेबसाइट, जो भी वेबसाइट ये वेबसाइट है, इस पर जारी ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया संपन्न होने के बाद संस्था आवंटन जारी कर दिया गया है और संस्था आवंटन की, की सूचना अभ्यर्थियों के लॉगिन पर प्रेषित की जाएगी। अभ्यर्थी अपने स्वयं के लॉगिन से संस्था या संस्था आवंटन पत्र प्राप्त करेंगे और ऑनलाइन संस्था या संस्थान रिपोर्टिंग का चरणवार कार्यक्रम निम्नानुसार है। अब इसमें सबसे पहले तो जो शुल्क राशि है तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये, इसका जो भुगतान है ई मित्र डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के माध्यम या नेट बैंकिंग के माध्यम से अभ्यर्थी द्वारा किया जाना है और वो तारीख है सत्रह एक दो हज़ार तेईस, यानी आज से ये शुरू हो चुका है और बाईस एक तक, यानी बहुत ही कम समय दिया है, पाँच दिन के अंदर अंदर आपको ये काम करना है अगर आपका अलॉटमेंट फर्स्ट राउंड में हुआ है तो। इसके अलावा दूसरा, अभ्यर्थी द्वारा स्वयं के लॉगिन के जरिए आवंटित अध्यापक शिक्षा संस्थान प्रवेश या संस्थान या संस्था में प्रवेश के लिए ऑनलाइन दस्तावेज अपलोड करना। सत्रह तारीख से ही जब आप फीस जमा करेंगे तो उसके तुरंत बाद में दस्तावेज अपलोड का ऑप्शन है वो शुरू हो जाएगा और ये भी आपको तेईस तारीख तक जो भी डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने हैं। और उसके बाद में अभ्यर्थी द्वारा स्वयं उपस्थित होकर आवंटित अध्यापक शिक्षा संस्थान में रिपोर्टिंग करना, यानी जब आपके डॉक्यूमेंट जमा हो जाए वहाँ, उसके बाद में आपको सत्रह एक से चौबीस एक तक, यानी जैसे ही आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर लें उसके बाद में आप जो भी संबंधित संस्था में आपका सिलेक्शन हुआ है वहाँ जाकर के अपने सारे जो डॉक्यूमेंट्स जो आपने ऑनलाइन अपलोड किए हैं, इसके अलावा जो शैक्षणिक और शैक्षणिक योग्यता के खास करके दसवीं बारहवीं के और जाति मूल निवास वगैरह जो भी या कोई भी आपने बेनिफिट लिया किसी कैटेगरी का, तो उससे संबंधित जो भी डॉक्यूमेंट है वो आपको वहाँ संस्थान में रिपोर्टिंग करनी है, डॉक्यूमेंट लेकर के ओरिजिनल और फोटोकॉपी। उसके बाद में संस्था द्वारा प्रवेशित छात्राध्यापकों के दस्तावेजों को प्रवेश अधिकृत पोर्टल पर ऑनलाइन सत्यापन करना।
यानी पहले जैसे ही आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे कॉलेज से वहाँ से सत्यापन हो जाएगा और आपके पास में या तो मैसेज आ जाएगा कि आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई ऑनलाइन हो गया और आपको वहाँ फिर फिजिकली रूप जा करके आपको वहाँ रिपोर्टिंग करनी है। और उसके बाद में संस्थान द्वारा प्रमाणीकरण पश्चात विद्यार्थियों के स्वयं लॉगिन के द्वारा इसमें प्रवेश स्लिप, प्रोविजनल एडमिशन स्लिप है वो प्राप्त करना, तो सत्रह एक से पच्चीस एक तक, यानी कि सबसे पहले आपको अपना चेक करना है कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ। उसके बाद आपको तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये का शुल्क भुगतान करना है। उस भुगतान करने के बाद में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको डॉक्यूमेंट अपने हैं वो अपलोड करने हैं। और उसके बाद में डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद में यहाँ से जो भी वहाँ से कॉलेज से सत्यापन हो जाएगा आपके डॉक्यूमेंट का, और उसके बाद में आपको जो भी रसीद होगी आपके ओरिजिनल जो स्लिप है वो आपको एडमिशन स्लिप है वो जारी हो जाएगी। तो ये पूरी प्रक्रिया है आपको बहुत जल्दी यानी सत्रह तारीख से आज से ये शुरू हो चुकी है और तेईस या बाईस तक आपको फीस जमा करानी है, तेईस तक आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और संस्थान में चौबीस तक आपको अनिवार्य रूप से रिपोर्टिंग करनी है। तो ये तो एक महत्वपूर्ण अपडेट मैंने आपको बता दी। अब आपको जैसे लॉगिन करना है तो कैसे लॉगिन करेंगे, तो इसके लिए जैसे ये यहाँ से इसका जो साइट है, इस साइट में यहाँ कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है, तो यहाँ आपको कैंडिडेट लॉगिन पे जाना है और कैंडिडेट लॉगिन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ इस तरह का जो इंटरफेस है पेज आ जाएगा, जिसमें एक तो है कि एग्जिस्टिंग यूजर साइन इन, यानी आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, आपने चॉइस वगैरह भरी हुई है कॉलेज जो भी चॉइस, तो आपको साइन इन करना है। अगर आप पासवर्ड फॉरगेट हो गए तो यहाँ से आपको क्लिक करेंगे तो फॉरगेट पासवर्ड पे जाकर के आपको जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ है वो एंटर करनी है। आपके मोबाइल पे जो ओटीपी आ जाएगा और उसके हिसाब से नया पासवर्ड सेट हो जाएगा। दूसरा न्यू रजिस्ट्रेशन तो अब इसमें ज़रूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी आपने फॉर्म भरा तभी आपका जो भी अलॉटमेंट होगा। अब आपको चेक करना है कि आपको अलॉटमेंट हुआ है नहीं हुआ। तो अब जिसमें एक स्टूडेंट का देख रहा हूँ जिसके नंबर कम थे लेकिन फिर भी काउंसलिंग करवाई थी, तो अब यहाँ जैसे इसको साइन इन पे आपको क्लिक करना है और साइन इन पे क्लिक करके यहाँ आपको मोबाइल नंबर या कोई भी एक मोबाइल नंबर यहाँ आपको एंटर करना है और सबमिट पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ सबमिट करेंगे तो यहाँ आपके सामने दो तरह के ऑप्शन खुलेंगे, एक तो माई एप्लीकेशन और प्रीवियस प्रीव्यू फॉर्म। लेकिन इसके ऊपर ही लाल कलर में आप देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ आ रहा है you have not been allotted a seat in the latest allocation, यानी लेटेस्ट एलोकेशन में अभी इसको सीट प्राप्त नहीं हुई है। तो अब ये सीट प्राप्त नहीं हुई तो इसके आगे का प्रोसेस नहीं होगा। अगर यहाँ लिखा हुआ आ रहा है कि आपका सिलेक्शन हो गया है या सीट आपको अलॉट हो गई है तो आपको फिर आगे इसमें एंटर करके इसमें लॉगिन करके आपको फिर अपने जो भी आपको चेक करना है कि आपके इसमें कौन सा कॉलेज सेलेक्ट हुआ है। उसके बाद में आपको जो मैंने पहले बता दिया कि यहाँ से आपको जो भी फ़ीस है, आपको तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये की जो फ़ीस है वो आपको जो भी यहाँ से जो माध्यम दिया जाएगा या जो भी वे दिया जाएगा उस पर आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से आपको फ़ीस जमा करनी है। और उसके बाद में जो भी डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करने हैं और डॉक्यूमेंट आप क्लियर अपलोड करें ताकि कॉलेज में आसानी से उसको देख सकें, वेरीफाई कर सकें। और उसके बाद में आपको कॉलेज में जा कर के वहाँ रिपोर्टिंग करनी है, उससे डॉक्यूमेंट पहले अपलोड करने है, उसके बाद में वहाँ जा कर के आपको रिपोर्टिंग करनी है। तो ये पूरी अपडेट मैंने आपको बता दी। और अगर किसी कैंडिडेट का अगर सिलेक्शन हुआ होगा तो उसकी फ़ीस भरने का पूरा प्रोसेस है, मैं लाइव करके आपको बता दूंगा। तो इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।